Hello everyone, welcome to Princy Education channel. Friends, आज हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे class 10 RS Aggarwal की बुक से गाइस न्यू एडिशन से, जो कि आपका चैप्टर 3 है linear equation in two variables, उसकी एक्सरसाइज 3 बी के कुछ क्वेश्चंस, प्रीवियस क्वेश्चन सब आप लोग सॉल्व कर चुके होंगे I hope. अगर आपने नहीं किए तो इस वीडियो के एंड में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी एंड इससे आगे के सभी क्वेश्चंस भी आपको वहाँ पर अवेलेबल हैं। सारी एक्सरसाइज के linear equation in two variables class 10 ये चैप्टर के नेम से आप प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं, वहाँ पर आपके चैप्टर 3 की सभी एक्सरसाइज के सोल्यूशन आपको अपलोड कर दिए गए हैं। सो यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 41 देख रहे हैं, x upon a plus y upon b equals to 2 and a x minus b y equals to a square minus b square. So guys, अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम लोग सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, प्लस साथ साथ आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी सॉल्व कराए जाएंगे कम्युनिटी चैनल पर। जैसे कि आप देख सकते हैं आपको चैप्टर वाइज वन वन मार्क्स के क्वेश्चंस अपलोड भी किए जा रहे हैं, जिन्हें आप आंसर दे सकते हैं एंड डेली एक दिन के बाद उसका आंसर आपका अपडेट कर दिया जाता है। ओके, सो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, वो आपका रिवीजन कराया जाएगा वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर 41 सॉल्व कर लेते हैं, x upon a plus y upon b equals to 2 and a x minus b y equals to a square minus b square. First of all this is equation 1 and this is equation 2. Firstly equation 1, by equation 1 हम लोग देखते हैं आपको इक्वेशन क्या दी है, x upon a plus y upon b equals to 2। LCM ले लेते हैं ए बी, तो इक्वेशन आ जाएगी b x plus a y equals to 2, या फिर कह सकते हैं b x plus a y equals to two a b. So now this is equation 3, क्योंकि आपके अपॉन में वैल्यूज थी कोफिशिएंट वैल्यूज, सो हमने इक्वेशन को इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया है। सेकेंड इक्वेशन आपको क्योंकि एज it is दी हुई है, सो हमें इसमें कोई भी चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, राइट now अब हम इनको सॉल्व करेंगे। Solve this equation using elimination method, या राइट हम लोग यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड से गाइस सॉल्व करेंगे। आप अच्छे से जानते हैं एलिमिनेशन मेथड क्या होता है, अगर किसने नहीं देखा है, अच्छे से आपको नहीं आता, सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी लिंक अवेलेबल है, Substitution method के भी, एलिमिनेशन मेथड के भी, एंड चैप्टर का पूरा कंसेप्ट का जो आपका वीडियो है वो भी अवेलेबल है, ऊपर आई टैब पर भी क्लिक करके देख सकते हैं। इस वीडियो के एंड में भी आपको मिल जाएगा लिंक, ठीक है, तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। गाइज यहाँ पर ये क्वेश्चन वैसे आप एक तरीके से और सॉल्व कर सकते हैं, आपका स्पेशल केस भी बन रहा है ना, एक्स और वाई दो इक्वेशन है, तो यहाँ पर जो हमारे एक्स और वाई के जो वेरिएबल्स हैं वो इंटरचेंज भी हो रहे हैं। हम दोनों को एक बार ऐड और एक बार सब्ट्रैक्ट करके भी इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, किसी भी मेथड से आप सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड लिख ही लिया है तो हम एलिमिनेशन मेथड से ही सॉल्व कर लेते हैं, राइट। सो आप सेकंड मेथड से भी, इंटरचेंजिंग वाले से भी एक बार इन दोनों को इक्वेशन को ऐड करके और एक बार सब्ट्रैक्ट करके भी सॉल्व कर सकते हैं।
सो अब हम क्या करेंगे, किसी भी एक वेरिएबल की जो कोफिशिएंट वैल्यू है उसको इक्वल बना लेंगे। सो y की वेरिएबल की इक्वेशन कोफिशिएंट वैल्यू इक्वल बना लेते हैं पहले। सो यहाँ पर a है, यहाँ पर b है, that means a और b का एलसीएम ए बी होगा, तो ए बी हो जाएगा अगर हमारा एलसीएम, तो यहाँ पर a है, ए बी बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे, b से। यहाँ पर b है, ए बी बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे, a से, राइट। सो आपने मल्टीप्लाई कर दिया। अब हम जब देखेंगे b square plus a b square x plus a b y equals to two a b square, and इसको देखेंगे so a square x minus a b y equals to a cube minus a b square, right. अब हम देख रहे हैं सेम अपोजिट साइन की वैल्यूज़ है, सो हम इन इक्वेशन को क्या कर देंगे गाइस, ऐड कर देंगे, right. Now adding equation five and six, ठीक है, ये सिक्स हमने दोनों को ऐड करेंगे तो ये तो आपकी कैंसिल ही हो जाएगी, तो यहाँ से आएगा b square x plus a square x, देख सकते हैं b square plus a b square x plus a square x, and यहाँ से ये टर्म आ जाएगी two a b square, two a b square plus a cube minus a b square. Clear है, कंसेप्ट समझ आ रहा है ना, हमने सिर्फ ऐड किया है। सो यहाँ से हमारा x कॉमन आ गया, a square plus b square equals to a cube. तीनों में से आप देख रहे हैं ए कॉमन आ रहा है तो आप ए कॉमन ले लीजिए, ठीक है। सबसे पहले अगर हम ए कॉमन ले लेते हैं, यहाँ पे टू ए बी स्क्वायर है गाइज, और यहाँ पे क्या है आपका ए बी स्क्वायर है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इन्हीं को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो आपका ए क्यूब प्लस एक रह जाएगा आपका ए बी स्क्वायर, दो में से एक माइनस होगा तो क्या हो जाएगा, वन ए बी स्क्वायर रह जाएगा, साइन प्लस वाली वैल्यूज़ का आएगा क्योंकि ये बड़ी वैल्यू है। So x equals to a square plus b square, and यहाँ से क्या कॉमन आ जाएगा ए, तो यहाँ रह जाएगा a square plus b square. So x equals to a into a square plus b square, and ये अपॉन में आ जाएगा a square plus b square. So ये इससे cancel, that means x equals to आ जाता है हमारा ए, राइट। नाउ अब हम क्या करेंगे, y की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। सो किसी भी थ्री और फोर इक्वेशन में पुट कर दीजिए। Now put the value of x in equation three, right. So आपकी इक्वेशन थ्री क्या है, b x plus a y equals to two a b, यही थी आपकी इक्वेशन थ्री। तो पुट करेंगे, b की जगह x की जगह क्या आ जाएगा, a आ जाएगा। सो यहाँ पर आपकी वैल्यू है b x, that means b a हो जाएगी, plus a y equals to two a b. So a y equals to two a b. Guys b a को आप ए बी भी लिख सकते हैं, एक ही बात है। सो राइट साइड जाएगा तो माइनस में आ जाएगा। So a y equals to रह जाएगा a b, two a b में से वन ए बी माइनस होगा तो कितना रह जाएगा, आपका। So y equals to A B upon A, A कहाँ चला जाएगा, अपॉन में चला जाएगा। सो ए से ए कैंसिल, सो यहाँ से आपकी y की वैल्यू आ जाती है b। So y equals to b and x equal to a, so this is your answer. इस टाइप से आपका क्वेश्चन नंबर 41 कंप्लीटली सॉल्व हो जाता है। सो जैसे कि मैंने आपको बताया दोनों मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। स्पेशल केस हमने यहाँ पर इसलिए सॉल्व कर लिया क्योंकि इससे पहले हमने जो क्वेश्चन किया था उसमें आपकी बड़ी वैल्यूज़ होती है, तो इसलिए बड़ी वैल्यूज़ में कैलकुलेशन आपकी टिपिकल हो जाती है, इसलिए हम लोग स्पेशल केस का मेथड अप्लाई करते हैं, एक बार एडिंग एंड एक बार सब्ट्रैक्टिंग। बट यहाँ पर हम दोनों मेथड से, क्योंकि वैल्यूज़ आपकी इतनी कोई ग्रेटर नहीं है, ए और बी की फॉर्म में है, इसलिए आप मल्टीप्लाई से भी कर सकते हैं एंड एक बार ऐड और एक बार सब्ट्रैक्ट करके भी सॉल्व कर सकते हैं। Okay, so now question number 42 solve कर लेते हैं। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड कमेंट कर दीजिए, यस मैम मुझे समझ आ गया। Okay, so now next question solve कर लेते हैं। Now friends question number 42 आपको दिया हुआ है P x plus Q y equals to P minus Q and second equation दी है q x minus P y equals to P plus Q. So ये इक्वेशन हम देख रहे हैं, अगेन आपके जो एक्स और वाई के वेरिएबल है वो क्या हो रहे हैं आपके इंटरचेंज हो रहे हैं, ठीक है। तो हम आ, एक कंडीशन और आती है, जैसे कि हमने क्वेश्चन नंबर आपका 41 में भी बोला था कि हम इंटरचेंज से सॉल्व कर सकते हैं। सो क्या हम रियली में सॉल्व कर सकते हैं? अगर आपकी कॉफिशिएंट वैल्यू आती है पी और क्यू के फॉर्म में, मींस किसी अनदर वेरिएबल के फॉर्म में आ जाए, तो आ, कोई डिजिट ना आकर कोई पी क्यू आपके इस टाइप से अनदर ए बी इस टाइप से वैल्यूज आ जाए, तो क्या हम रियली में सॉल्व कर भी सकते हैं कि नहीं? यहाँ पे हम इस पॉइंट को क्लियर कर लेते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल देख लेते हैं, एडिंग कर लेते हैं। सबसे पहले एडिंग इक्वेशन 1 एंड 2। जब हम दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे गाइस तो हम देखेंगे यहाँ से क्या आएगा p plus Q into x and यहाँ से क्या आएगा प्लस आपका q minus P and यहाँ से ये दोनों कैंसिल, तो आपकी 2p आ जाएगी इक्वेशन ऐड करने पे, ठीक है। एंड जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, subtracting equation 1 and 2, so जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ से आएगा p minus q into x and यहाँ से आ जाएगा q plus p and यहाँ से आ जाएगा आपका minus two Q, right. So guys यहाँ से आपका एक रिजल्ट आ रहा है कि जो आपकी दो इक्वेशन आई है, अगेन ये किस फॉर्म में आ गई आपकी, ये हमारी वापस x और y के जो कोफिशिएंट वैल्यूज़ हैं वो इंटरचेंज हो रहे हैं, फिर से इंटरचेंज हो गए। It means ये यहाँ से स्पेशल केस का एक रिजल्ट निकल जाता है कि वो जो स्पेशल केस है वो आपका तब अप्लाई होता है जब हमारी डिजिट्स आती है इक्वेशन में। मींस इस टाइप से अगर आपका P Q A B values आए तो आपका ये अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि अनदर आपकी कोफिशिएंट्स वैल्यू दूसरी फॉर्म में क्रिएट हो जाएगी आपकी इक्वेशन में एंड इक्वेशन सॉल्व नहीं हो पाएगी, राइट। सो वो जो स्पेशल केस है वो आपकी डिजिट्स वैल्यू के लिए ही अप्लाई होगा कि डिजिट्स वैल्यू इंटरचेंज हो रही है। क्लियर है इतना कंसेप्ट, क्योंकि मैंने आपको बताया था हम कहीं भी रट्टाफिकेशन नहीं करते हैं। सो इस इक्वेशन को हम किससे सॉल्व करेंगे, एलिमिनेशन मेथड से, right, using elimination method.
हम लोग इन्हें एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करने जा रहे हैं गाइज। सो, अब आपको ये कंसेप्ट क्लियर समझ आ गया ना। मैंने आपसे बोला था कि हम सॉल्व कर सकते हैं, बट वो इसलिए बोला था कि आपको आगे कंसेप्ट क्लियर करा दिया जाए, ठीक है। तो वो आपने यहाँ पर देख भी लिया कि हम एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। एलिमिनेशन से कर सकते हैं, बट वो स्पेशल केस आपका अप्लाई नहीं होगा, राइट। सो अब ये आपको इक्वेशन दे दी थी वन एंड टू। अब हम यहाँ क्या करेंगे, किसी भी एक वेरिएबल की कोफिशिएंट वैल्यू इक्वल बना लीजिए। हम वाई की ही क्यों बना लेते हैं, क्योंकि साइन अपोजिट है, राइट, तो डायरेक्टली ऐड करने पे कट हो जाएंगे। तो Q और P का एलसीएम क्या होगा, QP ही होगा, राइट। तो इस इक्वेशन में किससे मल्टीप्लाई होगी, Q से, P से, और इस इक्वेशन में Q से मल्टीप्लाई होगी। So multiplying equation one by P and equation two by Q, right. So P square x plus P Q Y equals to P square minus P Q, right. Second equation क्या आ जाएगी, Q square x minus P Q Y equals to P Q plus Q square. Clear, दो इक्वेशन आ गई। अब हम क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, एडिंग इक्वेशन थ्री एंड फोर, ठीक है। तो ये दोनों आपकी इक्वेशन क्या हो जाएगी गाइज, आपकी कैंसिल हो जाएगी। यहाँ पे आपका वेरिएबल y है, ठीक है। तो इन दोनों इन चीज़ों का आपका ध्यान रखना है, ये आपका कैंसिल हो जाएगा। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, p square plus q square into x, p square minus p q plus p q plus q square. So इससे ये cancel, so p square plus q square into x equals to आपका p square plus q square रह जाएगा, ठीक है। सो x equals to आ जाता है p square plus q square upon p square plus q square cancel. So x की वैल्यू आ जाती है गाइज हमारी वन, राइट। सो यहाँ से हमारा इतना इजीली x की वैल्यू वन आ जाती है। Now x की वैल्यू हम क्या करते हैं, किसी भी एक इक्वेशन में आप पुट कर दीजिए, आपने अपने फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर दीजिए। Now put the value of x in equation 1, right. So px plus qy equals to p minus q, p into 1, right, plus qy equals to p minus q, ठीक है। तो qy equals to p minus q, and ये प्लस में है तो p1 से p हो गया आपका यहाँ पर, ये प्लस में उधर जाके किस में हो जाएगा, माइनस में। अब now p से p cancel, so q y equals to आपका minus q, so y equals to minus q upon q, तो यहाँ से कैंसिल वन, सो वाई की वैल्यू आ जाती है हमारी माइनस वन एंड एक्स की वैल्यू गाइज आ जाती है हमारी वन। क्लियर। सो इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबर 42 आपका कंप्लीटली सॉल्व हो जाता है। आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने क्वेश्चन किया है, वो भी बहुत इजीली। इसी तरीके से आपके सभी क्वेश्चन सॉल्व होंगे, आप सभी क्वेश्चन चैनल पर देख सकते हैं। एंड अगर आपने अभी तक भी वीडियो लाइक नहीं किया है, जल्दी से लाइक करिए एंड कमेंट करिए, यस मैम मुझे समझ आ गया। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। नाउ फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 43 आपको दिया हुआ है x upon a minus y upon b equals to zero and a x plus b y equals to a square plus b square. So कैसे सॉल्व करेंगे? This is equation 1 and this is equation 2। So first of all जो ये अपॉन में आपकी कोफिशिएंट वैल्यू है इनको रिमूव करते हैं, तो ए बी एलसीएम ले लेते हैं, तो ए से ए कैंसिल, that means ऊपर क्या आ जाएगा b x minus a y equals to zero, जिसके अपॉन में कुछ नहीं होता वन होता है। क्रॉस मल्टीप्लाई ए बी की जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा zero. So b x minus a y equals to zero, this is equation 3। And ये इक्वेशन में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आपकी बिल्कुल राइट है, ठीक है। तो आपकी a x plus b y equals to a square plus b square. Now solve कर लेते हैं। सो, हम देख रहे हैं अगेन वैल्यू इंटरचेंज हो रही है आपकी, बट मैंने आपको बताया था अभी 42 में ही कि अगर हम इंटरचेंज करते हैं तो कुछ ना कुछ हमारी फॉर्म इस टाइप की आ जाती है कि वो कट नहीं हो पाती, ठीक है, एक नई फॉर्म क्रिएट हो जाती है। सो, इसके लिए हम क्या करेंगे, डायरेक्टली एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे यूजिंग एलिमिनेशन मेथड, ठीक है। X या y किसी भी एक के वेरिएबल की वैल्यू इक्वल बना लेते हैं। हम देख रहे हैं कि y के कोफिशिएंट वैल्यू के साइन जो है वो क्या है, आपके अपोजिट हैं, तो डायरेक्टली अगर हम ऐड करते हैं तो कैंसिल हो जाएंगे, इसलिए हम y वेरिएबल को इक्वल, y वेरिएबल के कोफिशिएंट वैल्यू को इक्वल बनाते हैं। यहाँ पर a है, यहाँ पे b है, a और b का एलसीएम a और ए बी ही होगा, तो यहाँ पे ए बी बनाने के लिए b से मल्टीप्लाई एंड यहाँ पर आपको ए बी बनाने के लिए a से मल्टीप्लाई करनी होगी। So multiplying equation 3 by b and equation 4 by a, right? So multiply कीजिए b square x minus a b equals to a b y equals to 0, right? So a b y equals to 0 and a square x plus a b y equals to a cube plus a b square. A की इन दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग। अब हम देख रहे हैं ऐड कर देते हैं तो यहाँ पर ये कट हो जाएंगे, अपोजिट साइन है। So adding equation 5 and 6 add कर दीजिए, ये equation 5 and this is equation 6। So you cancel. Now क्या हो गया आपका b square x plus a square x and यहाँ से राइट साइड में क्या आ जाता है आपका a cube plus a b square, right, क्योंकि यहाँ पे तो आपका जीरो है तो यही टर्म रह जाएगी। नाउ यहाँ से x common, so a square plus b square, यहाँ से हम देख रहे हैं दोनों में से ए कॉमन आ सकता है, so a square plus b square, so x equals to हो जाएगा a into a square plus b square upon a square plus b square. Clear? So a square plus b square से ये आपस में कैंसिल, सो एक्स की वैल्यू यहाँ से आ जाती है हमारी वन, है ना, सो इजी। सो इस तरीके से हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। Now x की वैल्यू आप इक्वेशन थ्री या फोर किसी में भी पुट कर दीजिए। Put the value of x in equation three put कीजिए। So b x minus a y equals to zero, x की जगह पर क्या पुट करेंगे, a minus a y equals to zero, दो इसे राइट साइड ले आइए तो b a equals to a y, या फिर लिख सकते हैं ए वाई इक्वल्स टू आप b a, so y equals to b a upon a. Now a से a cancel, that means y equals to b. So यहाँ से हमारी x equals to a and y equals to b, ये आपकी वैल्यू आ जाती है। क्लियर है, समझ आ गया? अगर आपको समझ आ गया तो गाइज आप वीडियो अगर आपने अभी तक भी लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक करके कमेंट कर दीजिएगा, ऐसा मुझे समझ आ गया। Okay, so now next question solve कर लेते हैं। Now friends question number 44 आपको दिया हुआ है six into a x plus b y equals to three a plus two b, six into b x minus a y equals to three b minus two a. So कैसे करेंगे हम इस इक्वेशन को सॉल्व? फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो सिक्स ब्रैकेट के बाहर है इसको ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर लीजिए। So six a x plus six b y equals to three a plus two b and six b x minus six a y equals to three b minus two a. So this is your equation. Now ये इक्वेशन हम लोग वन मान लेते हैं एंड ये इक्वेशन हम टू मान लेते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो आपके x variable की कोफिशिएंट वैल्यू है, y variable की कोफिशिएंट वैल्यू है, किसी को भी एक को इक्वल बना लीजिए आप लोग। वैसे तो आपका स्पेशल केस भी बन रहा है, लेकिन इस वाली टर्म में हमारा क्योंकि a b ये टर्म भी आ रही है इसलिए स्पेशल केस अप्लाई नहीं होगा। सो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एलिमिनेशन मेथड यूज़ करेंगे, using elimination method, right. So elimination method किसी भी एक वेरिएबल के इक्वल बना लीजिए। देख रहे हैं इसके साइन अपोजिट है तो इजीली ऐड करने पे कट हो जाएंगे। तो सिक्स बी और सिक्स ए दोनों का एलसीएम लेंगे, सिक्स बी और सिक्स ए का एलसीएम लेंगे तो सिक्स ए बी आ जाएगा, राइट। तो इसे सिक्स ए बी बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे, ए से। इसको सिक्स ए बी बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इस इक्वेशन को बी से, right. So multiplying Equation 1 by A and equation 2 by B, right. So multiply कर दीजिए, six a square x plus six a b y equals to three a square plus two a b, and ये equation six b square x minus six a b y equals to three b square minus two a b. अब क्या करेंगे, ये इक्वेशन 3 आ गई, ठीक है, and this is equation 4, and now we are seeing that, uh, y variable की जो कोफिशिएंट वैल्यू है अपोजिट है, then we will add this equation. So adding equation 3 and 4. Now जब हम ऐड करेंगे these are cancel out, so six a square x plus six b square x equals to three a square plus two a b plus three b square minus two a b, right. अब हम देख रहे हैं हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, सिक्स एक्स कॉमन ले सकते हैं यहाँ से। So a square plus b square and two a b से two a b cancel equals to three common आ जाएगा, a square plus b square. So यहाँ से हम इसे क्या लिख सकते हैं guys, x equals to three into a square plus b square, ये टर्म तो आपकी ऐसी रहेगी, and six into a square upon b square upon में चली जाएगी आपकी वैल्यू, राइट। सो यहाँ से a square plus b square से कैंसिल, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, सो एक्स की वैल्यू आ गई आपकी one upon two. So x की वैल्यू तो हमने फाइंड आउट कर ली, वाई की फाइंड आउट करनी है, कैसे करेंगे, आपकी जो इक्वेशन, अ, 1 है 2 है किसी में भी पुट कर दीजिए, right. Now put the value of x in equation 1. Equation 1 क्या थी आपकी, six a x plus six b y equals to three a plus two b, ठीक है। ये इक्वेशन हमने क्यों लिख ली, जिससे हमारी कोई मिस्टेक ना हो। So six a into one upon two plus six b y equals to three a plus two b, ठीक है। टू थ्री ज़ा सिक्स, तो आपका क्या रह जाएगा यहाँ पर, three a plus six b y equals to three a plus two b, right. So यहाँ से हम लिखेंगे six b y equals to three a plus two b, ये थ्री ए राइट साइड चला जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। सो आप देख रहे हैं थ्री ए थ्री ए अपोजिट साइन के तो cancel out, six b y equals to two b, so y equals to two b upon six b, right. So b से बी कैंसिल, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, सो वाई की वैल्यू आ जाती है one upon three. So here x equals to one upon two and y equals to one upon three. This is your answer. X y की वैल्यू तो आपको फाइंड आउट करनी थी, क्लियर है? इस तरीके से हमारा क्वेश्चन नंबर 44 भी सॉल्व हो जाता है। सो गाइस अगर आपको समझ आ गया जल्दी से वीडियो लाइक कर दीजिए एंड कमेंट कर दीजिए यस मैम मुझे समझ आ गया, क्योंकि हम सभी क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करते हैं। एंड कम्युनिटी चैनल पर आप रिप्लाई देना मत भूलें, डेली आपके जो क्वेश्चंस आते हैं उनको सॉल्व करते रहिएगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।